पादप जल संबंध, प्लांट वाटर रिलेशनशिप। हम जानते हैं कि सभी जीवित प्राणियों के लिए जल कितना आवश्यक है और पौधों के लिए कितना आवश्यक है, यह हम जानते हैं कि जल के बिना पौधे जीवित नहीं रह सकते। तो पादप जल संबंध में हम सबसे पहले ये देखेंगे कि एक हमारे पास आता है जल विभव या वाटर पोटेंशियल। वाटर पोटेंशियल नाम से स्पष्ट हो रहा है कि उसमें कितना पोटेंशियल है। जैसे कि अगर मैं कहती हूँ कि इस, मुझे ऐसा लगता है कि बच्चे तुम्हारे में बहुत पोटेंशियल है, यानी मैं कुछ तो उसके में विशेष देख रही हूँ, या किसी को भी मैं बोलती हूँ कि इसमें बहुत पोटेंशियल है, यानी कुछ विशेष देख रही होंगी, उसमें कुछ शक्ति होगी, कुछ अच्छे गुण होंगे। तो इसी प्रकार जो जल में जल विभव या वाटर पोटेंशियल किसे कहा जाता है, जब जल को जैसे देख रहे हैं शुद्ध जल, हमारे पास जो प्योर जल है एक बीकर में ना किसी दाब के ना कोई दाब, यानी चुपचाप रखा हुआ है, तो उसमें एक अपनी काइनेटिक एनर्जी यानी उसकी अपने अंदर की एक शक्ति है, गतिज ऊर्जा है, जिससे वो इधर उधर घूम रहे हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं। जो जल के अणु हैं वो आराम से इधर उधर घूमते रहते हैं, जल के अणु में अपनी जो गतिज ऊर्जा है उसके बल पे इधर उधर घूमते रहते हैं। तो और उसमें कोई भी दाब नहीं लगाया जा रहा है, कोई भी ताप नहीं लगाया जा रहा है। तो जैसे हम बीकर को देखते हैं उसमें कोई भी दाब नहीं लगाया जाए, तो इसकी जो ये अपना जो जल है इसमें जो शक्ति है ना, वही उसका यानी जल विभव है। जो जल है उसमें जो अपना जो शक्ति है उसी को हम जल, यानी कि काइनेटिक एनर्जी जो उसकी गतिज ऊर्जा है ना, वही उसकी जल विभव या वाटर पोटेंशियल होता है, जिसको ग्रीक चिन्ह साई से प्रदर्शित किया जाता है और पास्कल दबाई दाब इकाई में व्यक्त किया जाता है। और शुद्ध जल है ना, उसका जल विभव सबसे अधिक होता है। यह भी हम आगे देखेंगे कि मैंने क्यों बोला कि शुद्ध जल का जल विभव सबसे अधिक होता है। जैसे कि हम उसमें देखते हैं कि जल है उसमें हम कुछ मिला देते हैं, कुछ विलेय मिलाते हैं, जल में कुछ विलेय मिला देते हैं, तो क्या होता है, पहले हम देख रहे थे कि सिर्फ जल के अणु अपने फ्री घूम रहे थे, लेकिन अब हम कुछ मिलाए हैं तो उसमें अब दूसरे अणु भी आ गए। अब जल के अणु को थोड़ा सा जगह कम मिला ना, यानी उसकी शक्ति कम हो गई, क्योंकि उसमें और दूसरे वाले भी जो विलेय हम मिलाए हैं ब्लू कलर का वो भी आ गया, तो उसकी शक्ति कम हो गई है। इसीलिए हम, मैं बोल रही थी कि जो शुद्ध जल है उसका जल विभव शून्य होता है, शून्य होता है और सबसे अधिक होता है। शून्य, आप सोचोगे शून्य क्या सबसे अधिक है? शून्य यानी सबसे अधिक होता है, इसीलिए जो शुद्ध जल है उसका जल विभव शून्य होता है।
उसके बाद हम, मैंने बताया विलय, यानी जिस चीज को हम मिला रहे हैं विलय, उसका विलय विभव, सॉल्यूट पोटेंशियल, यानी कितना उसमें मिलने की शक्ति है, यानी विलय की कितनी क्षमता होती है, इसे हम क्या कहते हैं, विलय विभव, जिसको साई एस के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और यह सदैव नकारात्मक होता है। जितना हम पानी है, अब पानी में जितना मिलाते जाएंगे तो उतना कम होते जाएगा उसके घूमने की। जैसे हम लोग घर में करते हैं ना, आ, पानी है उसमें हम लोग कुछ ऑरेंज या कुछ भी आ, मीठा शक्कर का घोल बनाते हैं, शरबत बनाते हैं, तो जितना आ, हमको ज़रूरत है उतना, बहुत ज़्यादा मीठा मिला देंगे तो घूमने की क्षमता ही, विलय की कितनी क्षमता है, कम हो जाएगी। तो ये होती है विलय विभव। उसके बाद हम देखते हैं कि जब शुद्ध जल के वायुमंडलीय दबाव से अधिक दबाव लगाया जाए तो उसका जल विभव बढ़ जाता है। और जब विसरण के कारण पौधे की कोशिका में जल प्रवेश करता है, पौधे की कोशिका में जल प्रवेश किया तो क्या होता है, उसके अंदर क्या है, कोशिका भित्ति क्या है उसकी बढ़ जाएगी और क्या होगा, फूल जाएगा। पानी जाएगा, विसरण से पानी गया तो वो फूलने लगेगा। तो क्या होता है, कोशिका भित्ति जो है कोशिका को फुला देता है और दाब विभव को बढ़ा देता है। इसको हम लोग दाब विभव, यानी अंदर की तरफ से एक प्रेशर लग रहा है, ठीक है, दाब विभव भी कहते हैं। दाब विभव ज्यादातर नकारा सकारात्मक होते हैं, दाब विभव ज्यादातर सकारात्मक होते हैं। पौधे की कोशिका कोशिका झिल्ली या एक कोशिका भित्ति से घिरी होती है। कोशिका भित्ति जल विलयन सबसे पारगम्य होती है, जैसा आप देख रहे हैं। यह परिवहन गति में बाधक नहीं होती, यानी कि इसके अंदर आने के लिए चयन करती है, कोई भी परिवहन गति में बाधक नहीं होती है। प्रायः पौधों की कोशिकाओं में एक केंद्रीय रसधानी होती है, चित्र में आप देख रहे हो रसधानी है, जिसकी रसधानी युक्त रस कोशिका के विलय विभव में भागीदारी करता है। पादप कोशिका में कोशिका झिल्ली तथा रसधानी की झिल्ली टोनोप्लास्ट दोनों एक साथ कोशिका के भीतर एवं बाहरी अणुओं की गति निर्धारित करते हैं। फिर हम देखते हैं परासरण। परासरण क्या है? परासरण आप लोग छोटे कक्षाओं से पढ़ते आ रहे हैं। परासरण यानी दो विभिन्न सांद्रता वाले घोलों के बीच एक विसरण की प्रक्रिया है, जिसमें क्या होता है, विलायक के अणु कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं। ठीक है, हम एक, जैसे हम एक प्रयोग करेंगे, यानी कि क्या हो रहा है, कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं। एक प्रयोग जैसे आप देख रहे हो कर सकते हैं कि एक आ, पानी रखे हैं एक बीकर में और एक कीप लिए हैं, जिसमें कीप में क्या है, शर्करा का घोल है और नीचे अर्ध पारगम्य झिल्ली है। तो हम क्या देखेंगे कि धीरे धीरे जो है कीप का जो पानी है वो बढ़ता जाएगा। क्यों बढ़ता जाएगा? क्योंकि पानी धीरे धीरे से ऊपर जा रहा है ना, विसरण के द्वारा जो विलयन जो है अपना बीकर का पानी ऊपर की ओर, क्योंकि गाढ़ा है वो, तो गाढ़ा की ओर ऊपर जाएगा, यानी कि कीप का पानी जो है बढ़ता जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि पानी कीप की ओर गति करेगा और कीप में घोल का स्तर बढ़ेगा। और कीप के ऊपरी भाग पर बाहरी दाब डाला जा सकता है, जैसे चित्र में देख रहे हो, ताकि झिल्लिका नीचे जो झिल्लिका से कीप में पानी विसरित ना हो। यह दाब पानी को विसरित होने से रोकता है, पानी को विसरित होने से रोकता है। विलेय सांद्रता अधिक होने पर पानी को विसरित होने से रोकने के लिए अधिक दबाव की भी आवश्यकता होगी। परासरण दाब में प्रयुक्त दाब सकारात्मक होता है, जबकि परासरण विभव नकारात्मक होता है। पादप कोशिकाओं में जल की गति के प्रति व्यवहार करना उसके बाहरी घोल के ऊपर या विलयन के ऊपर निर्भर करता है। अब जब बाहरी घोल कोशिका द्रव्य के परासरण दाब को संतुलित करता है, यानी बाहरी घोल और अंदर का घोल दोनों बराबर रहता है, तो इसको हम समपरासरी विलयन कहते हैं। और जब बाहर की तरफ जो है ना ज़्यादा तनु यानी पानी अधिक होता है और अंदर की तरफ जो है ना विलेय कम रहता है, यानी पानी अधिक है और विलेय कम है, तो इसको हम अल्प परासरी कहते हैं। और जब विलेय अधिक है और पानी कम है, यानी गाढ़ा है वो, तो विलेय अधिक है और पानी कम है, तो इसको हम अति परासरी विलयन कहते हैं। इस प्रकार क्या है, विलयन तीन, तीनों प्रकार के होते हैं, समपरासरी, बराबर, अति परासरी और अल्प परासरी। उसके बाद देखते हैं जब कोशिकाओं से पानी जो है ना बाहर, झिल्ली के बाहर की तरफ, जैसे देखो चित्र में, जब कोशिकाओं से पानी बाहर झिल्ली बाहर की तरफ जाने लगती है तो कोशिका क्या है, सिकुड़ने लगती है। ऐसा क्यों होगा? अति परासरी विलयन में जब होगा तब ऐसा होगा, यानी गाढ़ा है वहां पे, अंदर की तरफ कम सांद्रता है तो वो गाढ़े की तरफ जाएगी, तो क्या होगा, वो जो झिल्ली है सिकुड़ने लगेगी। तो इसको हम लोग इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, जीव द्रव्य कुंचन या प्लाज्मोलाइसिस कहते हैं। यानी बाहर का जो एटमॉस्फेयर है गाढ़ा है, सांद्रता अधिक है, तो अंदर कम है, तो वो कोशिका भित्ति से अलग होती जाएगी और वो सिकुड़ जाएगी, है ना, पूरा छोटा सा, जैसे आप चित्र में देखो छोटा सा गोल संरचना बन जाता है। तो इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं प्लाज्मोलाइसिस या जीव द्रव्य कुंचन, यानी कुंचित, जीव द्रव्य का कुंचित सिकुड़ना। कोशिकाओं में जल अंदर बाहर समान रूप से प्रभावित होती, होता है। कोशिकाएं जब साम्य अवस्था में होती है ना, तो इसको हम ढीला या फ्लोसिड कह सकते हैं, ढीला या फ्लोसिड यानी साम्य अवस्था में है। जब कोशिकाओं को अल्प परासरी घोल में रखा जाता है तो कोशिका जल विसरित होता है और जीव द्रव्य के भित्ति के विरुद्ध दाब बनाने के कारण एक दाब बनता है जिसको स्फीति दाब कहा जाता है। पानी अंदर जाने के कारण जीव द्रव्य द्वारा प्रकट किए गए कठोर भित्ति के विपरीत दाब को हम दाब विभव कहते हैं, जिसको साई पी से हम दर्शाते हैं।
कोशिका भित्ति की दृढ़ता के कारण ही जो कोशिकाएं हैं नहीं फटती हैं। उसके बाद हम एक देखते हैं अंतःशोषण। अपने दैनिक जीवन में एक देखते हैं अंतःशोषण का उदाहरण। अंतःशोषण का जैसे कि घर में आप लोगों ने देखा होगा कि मम्मी जब मटर की सब्जी बनाना हो, काबुली चने की सब्जी बनाना हो तो रात को भिगो देती है, तुरंत तो नहीं बनाते, रात को भिगो देती है। तो जब भिगाते हैं तो वो छोटे रहते हैं, चित्र में देखो छोटे रहते हैं, लेकिन भीगने के बाद क्या हो जाते हैं, वो फूल जाती है। ये कौन सी प्रक्रिया है? अंतःशोषण की प्रक्रिया है। यानी इसमें क्या, ये क्या है, एक विशेष प्रकार का विसरण है जिसमें ठोस एवं कोलाइड्स द्वारा पानी को अवशोषित किया जाता है। अब चना छोटा सा था, पानी को अवशोषित करके वो क्या हो जाता है, फूल जाता है। तो ये है अंतःशोषण। कितना सिंपल है, यानी हम अपने दैनिक जीवन में विज्ञान के उदाहरण को देख सकते हैं। तो इसे हम बोलते हैं अंतःशोषण। सिंपल सा कि आ, पानी उसको हम भिगाए थे और वो फूल जाता है, यानी उसकी जो कोशिका भित्ति है मोटी हो जाती है, यानी वो फूल जाता है, उसे हम अंतःशोषण कहते हैं। इस प्रकार छोटे से एक दाने के द्वारा जब पानी को अवशोषित किया जाता है तो उसके आयतन में वृद्धि होती है, जिसे अंतःशोषण कहा जाता है। इस प्रक्रिया को अंतःशोषण कहा जाता है। फिर लंबी दूरी तक जल का परिवहन। अब प्लांट्स जो है, पौधे जो है बहुत लंबे लंबे हैं, लंबे लंबे पौधे हैं। अब ये भी जाइलम फ्लोएम के द्वारा लेते हैं, ये तो हम जान गए। विसरण की प्रक्रिया तो क्या है, एक धीमी प्रक्रिया है। उससे आ, न, आ, मैंने पहले भी बताया कि बहुत दूर तक जो है पानी का जो है पानी ऊपर तक विसरण के द्वारा इतना लाभकारी नहीं रहता। इसको हम एक उदाहरण से हम लोग जैसे देख सकते हैं, एक रंगीन पानी है, उसमें सफ़ेद फूल वाले अगर हम लोग एक टहनी को डाल देते हैं, थोड़े देर तक हम डुबो के रखते हैं ना, उसके बाद हम जब उस टहनी को देखते हैं तो उस टहनी में हम जैसे देखो चित्र में देखो, उस टहनी को जब हम काट के देखते हैं तो उसके चारों तरफ जाइलम में जो है ना पानी का परिवहन हुआ हुआ है। यानी कि हम ये समझ गए कि जो पानी का परिवहन, यानी पानी जो ऊपर किसके रास्ते, कौन सा है उसका रास्ता परिवहन, उसका रास्ता कौन सा है, संवहनी बंडल जाइलम है। जाइलम के द्वारा ही ऊपर जो है पानी जा रहा है पौधे को। ये हम लोग को इस प्रैक्टिकल से समझ में आ गया। यानी क्योंकि रंगीन था पानी तो ऊपर गया, तो हम जब उसको कट करके देखें तो वहाँ पे जो जाइलम है उसमें छोटे-छोटे ब्लू कलर के जो पानी के वो दिखे कण, इस समझ में आ गया कि पानी में परिवहन का रास्ता संवहनी बंडल जाइलम है। लंबी दूरी के लिए विसरण जो है उतना लाभकारी नहीं हो पाता क्योंकि ये जो है एक धीमी प्रक्रिया है। जल, खनिज, भोजन सामूहिक प्रणाली द्वारा, सामूहिक या इसको हम लोग बोल सकते हैं थोक प्रवाह, यानी थोक प्रवाह यानी या मास फ्लो, पदार्थों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन दो बिंदुओं के बीच दाब की भिन्नता के परिणाम स्वरूप होता है। पौधे क्या करते हैं, जल को अवशोषित करते हैं। उसके बाद ये क्या करते हैं, जल को अवशोषित तो कर लिए, लेकिन कितनी यानी कि विसरण तो धीमी प्रक्रिया है, संवहन यानी कि जाइलम के द्वारा ऊपर तक पहुंचाते हैं। उसके बाद ये हम देखते हैं कि पौधे जल को अवशोषित तो कर लिए, लेकिन विभिन्न भागों तक कैसे गया, है ना। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग ये देखते हैं चित्र में कि पौधे जल को अवशोषित कर लेते, अवशोषित करने का मेन उसका क्या है, उसके जो छोटे-छोटे मूल रोम है, जो मूल रोम होते हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं। मूल रोम ना पानी जड़ों से खनिज को, नीचे से पानी को अवशोषित करते हैं मूल रोम, उसके बाद जड़ों में लेके आते हैं। अब अंदर कैसे जाता है, अंदर दो विधियों के द्वारा जाता है, एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट। इन दो विधियों के द्वारा मूल रोम तो ले लिए पानी को जड़ मिट्टी से, उसके बाद आप पौधों तक पहुंचाने के लिए ये दो विधियां, एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट। तो एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट का मतलब है, पहला जैसे एपोप्लास्ट, चित्र में आप देख सकते हैं एपोप्लास्ट जो है ना, जो उसके छोटे छोटे जो अंतरकोशिकीय अवकाश बने हुए हैं, जड़ों में जो अंतरकोशिकीय अवकाश है उनसे होते हुए वो कोई भी बाधा नहीं आ रही है, एकदम थोक प्रवाह में यानी कि मास फ्लो में पानी जा रहा है। यानी कि ये इसलिए क्योंकि ये अंदर उसको जाना है, अंदर तक जाना है कोशिका के, तो एकदम बिना किसी अवरोध के वो अंदर की तरफ जाएगा। इसको किसी भी मेम्ब्रेन को क्या है टकराने की या मेम्ब्रेन को पार नहीं करना है। वो जो बीच बीच में छेद है ना, बीच बीच में अंतरकोशिकीय स्थान में जो जगह है उनसे होकर देखो जा रहा है, यानी ये इसलिए ये तेज से तेजी गति से होती है, यानी कि तेज गति से होता है एपोप्लास्ट, और इसमें कोई भी परेशानी नहीं आती है एपोप्लास्ट में। और जो सिम्प्लास्ट है, सिम्प्लास्ट को देखिए आप चित्र में देख सकते हो, सिम्प्लास्ट को एपिडर्मिस फिर कॉर्टेक्स एंडोडर्मिस में एक कैस्पेरियन स्ट्रिप या कैस्पेरियन पट्टी मिल रही है जो कि सुबेरिन से बनी हुई है। तो सिम्प्लास्ट में क्या होता है, इसको एक मेम्ब्रेन को क्या करना, मेम्ब्रेन को पार करके जाना पड़ रहा है, यानी बाधा आ रहा है इसके रास्ते में। इसका मतलब ये क्या है, एक धीमी प्रक्रिया है क्योंकि इसके रास्ते में बाधा आ रही है। वो जो कैस्पेरियन पट्टी एंडोडर्मिस में जो कैस्पेरियन स्ट्रिप बनी हुई है उससे वो उसको भेद नहीं पा रहा है, तो उसको जगह बदलना पड़ेगा। यानी मैं यहाँ पे आपको एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट पानी के अंदर जाने की विधि बता रही हूँ, जिसमें एपोप्लास्ट जो है बिना किसी बाधा के अंतरकोशीय अवकाश में जो जगह है उससे सामूहिक प्रवाह के रूप में आराम से जो पानी है चला जाता है बिना, क्योंकि मेम, किसी मेम्ब्रेन से टकरा के या अंदर से गुजरने की आवश्यकता नहीं होती। जबकि सिम्प्लास्ट में उसे कैस्पेरियन पट्टी के अंदर को से टकराना पड़ता है, जो कि वो उसको भेद नहीं पाती है, और इसलिए ये एक स्लो प्रक्रिया है। उसके बाद हम एक और देखते हैं हम अपने पौधों में माइकोराइजा, जो माइकोराइजा होता है ये अतिरिक्त संरचना जो हायर प्लांट्स है ना, उनके जड़ों में ना एक अतिरिक्त संरचना होती है। फंगस जो है, फंगस एक यानी कि एक जड़ और फंगस एक सहजीवी के रूप में जीवन व्यतीत करते हैं, उसे माइकोराइजा बोलते हैं। जैसे आप चित्र में देखो, इसमें क्या करते हैं, ये जल खनिज इसका ये अवशोषण करते हैं। इसमें दोनों एक दूसरे की सहायता करते हैं। जड़ से पानी जो है, पानी खनिज अवशोषित होता है। कवक जड़ को जल खनिज उपलब्ध कराते हैं और उसके बदले में माइकोराइजा भी उसको नाइट्रोजन शर्करा उपलब्ध कराती हैं। यह अधिकतर हम पाइनस के पौधों में इस सहजीवी को, माइकोराइजा को देख सकते हैं। पौधों का जल जो है ऊपर की ओर गमन कैसे करता है, इसकी दो विधियां हैं। मूल दाब एक है, एक वाष्पोत्सर्जन खिंचाव। तो मूल दाब नाम से स्पष्ट है, मूल दाब यानी जड़ों में जो दाब लगेगा, यानी पौधे को पानी भोजन तो चाहिए, तो जो मिट्टी में जितने भी पानी है उसको भोजन जो है जड़ों के द्वारा वो लेता है। तो जो जड़ है जब उसको पानी को लेते हैं तो जड़ों में एक दाब लगता है, एक प्रेशर आता है, जिसको हम मूल दाब कहते हैं। मूल दाब यानी यही है, जड़ों का जो प्रेशर है, जड़ में जो प्रेशर लग रहा है। तो ये जो मूल दाब है ना, इसी के द्वारा ही ना एक प्रक्रिया होती है जिसे हम बिंदु स्राव या गटेशन कहते हैं। अधिकतर हम रात के समय या सुबह के समय देख सकते हैं पत्तियों में। जैसे देखो डायग्राम में आप देखो, चित्र में देखो आप लोग की ना जो पत्तियां हैं उनके किनारे किनारे बिंदु के रूप में पानी की क्षति होती है ना, पानी जो है लॉस होता है जो पौधे का पानी है। तो इसको ये मूल दाब के कारण होता है, नीचे से प्रेशर आ रहा है। ये छोटे जगहों पे अधिकतर मूल दाब छोटे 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 पौधों पे ज़्यादा यूज होता है, ऊंचे पौधों पर मूल दाब का ज़्यादा असर नहीं हो पाता है क्योंकि उतना ज़्यादा अधिक प्रेशर नहीं होता है। तो जब मूल दाब से प्रेशर आता है तो पत्तियां जो है, पत्तियों के किनारे किनारे आप डायग्राम में छोटी छोटी बूंदें हैं, बूंदों के रूप में, इसलिए इसका नाम बिंदु स्राव है। बिंदु के रूप में पानी की क्षति होना, उसे हम बिंदु स्राव या गटेशन कहते हैं। और दूसरा है वाष्पोत्सर्जन खिंचाव, नाम से स्पष्ट है वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं। जो पत्तियां हैं, पत्तियों का जो ऊपरी सतह है, डायग्राम में देखो, उसमें जो पानी है गैस के रूप में यानी भाप के रूप में ऊपर उड़ जाता है, यानी पानी की क्षति किस रूप में हो रही है, गैसीय रूप में हो रही है। तो ये वाष्पोत्सर्जन खिंचाव है। ये इसमें क्या होता है, मूल दाब तो नीचे से जड़ों में तो लग रहा है, उसके बाद जो जाइलम है उसमें क्योंकि पानी खत्म हो रही है, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, पौधा अपना भोजन बना रहा है पत्तियों में, तो उसको पानी की कमी हो रही है, तो पानी के लिए वो क्या करेगा कि मुझे पानी चाहिए, इसीलिए वो क्या करेगा, जाइलम की तरफ खिंचाव उत्पन्न करेगा। खिंचाव, फिर जाइलम नीचे से पानी लेगा जड़ों से, लेते हुए ऊपर की तरफ एक खिंचाव उत्पन्न होता है, जिसको हम वाष्प संयोजन तनाव वाष्पोत्सर्जन खिंचाव मॉडल कहते हैं। यानी खिंचाव पड़ रहा है ना, पत्तियों से पानी उड़ जा रहा है, कमी पड़ रही है तो नीचे से एक खिंचाव आ रहा है जिससे पानी, उसको पानी चाहिए मेरे को, क्योंकि ये, ये वाला, इसे हम लोग कहते हैं वाष्पोत्सर्जन खिंचाव। ठीक है, उसके बाद जो वाष्पोत्सर्जन आप लोग समझ गए हैं वाष्पोत्सर्जन क्यों होता है। वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया जो होती है पत्तियों में जो स्टोमेटा है, चित्र में देखो स्टोमेटा जो रंध्र हैं, रंध्रों के उपस्थिति के कारण वाष्पोत्सर्जन की वाष्प यानी कि वो खुले बंद रहते हैं, उसी से ही ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड अंदर बाहर जाता है पत्तियों में। इसमें रक्षक कोशिकाएं, ये जो शेप देख रहे हो आप ना, ये काजू के जैसे दिख रहे हैं, ये रक्षक कोशिकाएं हैं। ये रक्षक कोशिकाएं बंद खुलती हैं, बंद होती हैं। अधिकतर ये दिन के समय खुली होती है, रात के समय बंद होती है। ये उसके स्थिति पर निर्भर करता है। स्थिति यानी जैसे पानी, पानी जब ज़्यादा आ गया है तो इन रक्षक कोशिकाओं में जो है माइक्रोफिब्रिल्स रहते हैं, ऐसे छोटे-छोटे जो लाइन लाइन दिख रहे हैं, ये जब पानी इसमें आता है तो ये पानी बहुत ज़्यादा पानी आ जाता है तो ये क्या होता है, बंद हो जाते हैं। अब पानी की कमी, पानी अब इससे चला गया है तो ये खुल जाते हैं। इस प्रकार रंध्रों के खुलने बंद होने से वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है और ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड ये पत्तियों को आ, मिलते रहता है। वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले भी कई कारक हैं, यानी इस प्रक्रिया को कई लोग डिस्टर्ब कर सकते हैं। ये कौन है? ताप, प्रकाश, आर्द्रता, रंध्रों की संख्या, रंध्रों का खुलना बंद होना, ये जो है वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक हैं। जैसा कि आपने देखा कि वाष्पोत्सर्जन के द्वारा वाष्प के रूप में पानी की क्षति होती है, लेकिन फिर भी पौधों के लिए वाष्पोत्सर्जन आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि इससे सेल जो कोशिका है उसका आकार और साइज मेंटेन रहता है। वाष्पोत्सर्जन खिंचाव होता है। वाष्पोत्सर्जन खिंचाव हुआ, इसका मतलब क्या होगा? मिट्टी से खनिजों का भी परिवहन जड़ों के द्वारा होगा, यानी उसको पौधे को खनिज मिल रहे हैं और जो पत्तियां रहती हैं वो ऊपर की तरफ कूल भी ठंडी रहती हैं। इस प्रकार वाष्पोत्सर्जन के कुछ फायदे भी हैं। जैसा कि अभी तक हमने जाना कि जल परिवहन कैसा होता था। जल परिवहन के लिए पौधों, पौधे जो हैं जड़ों से जड़ों पानी को अवशोषित करते थे। उसी प्रकार अब देखते हैं हम खनिज आयनों का स्थानांतरण कैसा होता है। खनिज आयन जो हैं मृदा में आवेशित रूप में रहते हैं, यानी सीधे ले नहीं सकते। जो जड़ है यानी कि उनकी जो सांद्रता है ना कम होती है और जड़ के अंदर की सांद्रता अधिक होती है, तो सक्रिय परिवहन के द्वारा ही जो आयन या खनिज हैं उनको जड़ अवशोषित कर पाते हैं। और हम देखते हैं कि जो खनिज आयन तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पौधों को उनकी वृद्धि के लिए, फूलों के लिए, पत्तियों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जो पुराने जो जर अवस्था में चले जाते हैं, जो पुराने पत्तियां हैं, वो क्या करती हैं, लास्ट जब उनका अंतिम समय रहता है, वो जब गिरना अपने पौधे से जब गिरने वाली रहती हैं, उससे पहले जो खनिज हैं अपने जो खनिज तत्वों को ट्रांसफ़र, जैसे चित्र में देखो, अपने खनिज तत्वों को ट्रांसफ़र कर देती हैं, जो नए कोमल जिनको अभी ज़रूरत है उनको वो ट्रांसफ़र कर देती है। लेकिन जैसे कि फास्फोरस, सल्फर, नाइट्रोजन, पोटेशियम, ऐसे तत्वों को वो अपना जो है अपने तत्वों को संचरित कर सकती है। लेकिन कुछ संरचनात्मक जिनसे निर्माण होता है जैसे कि कैल्शियम पुनः संगठित नहीं किया जा सकता। अधिकतर हम लोग शब्द सुनते हैं स्रोत और कुंड, नाम से स्पष्ट हो रहा है स्रोत यानी क्या? स्रोत यानी जहाँ ऊर्जा का निर्माण होता है, जहाँ ऊर्जा बनती है उसे हम स्रोत कहते हैं, यानी आहार वहाँ पे संश्लेषित हो रहा है। तो कौन सा है ऐसा भाग? पत्ते, लीव्स जो है, लीव में प्रकाश संश्लेषण से बनता है ना, तो ये स्रोत है। और कुंड जहाँ पर हमको उस ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे स्टेम है, ऊर्जा की आवश्यकता है तो इनको हम कुंड बोलेंगे, स्रोत और कुंड। तो ये जो स्रोत और कुंड है ना, मौसम के अनुसार बदलते रहते हैं। यानी जैसे हम देख सकते हैं जड़ में जो एकत्रित की गई शर्करा है, यानी जो ग्लूकोज है, वो बसंत के आरंभ में आहार का स्रोत बन जाती है। और जो पादपों की जो नई कलिकाएं हैं, छोटी कोमल जिसमें फूल आने वाला है, ये सब कुंड का काम करने लगती हैं। और प्रकाश संश्लेषण में पानी की आवश्यकता पड़ती है, CO2 की आवश्यकता पड़ती है, ये प्रकाश संश्लेषण में यानी कि ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। अधिकतर हम लोग देखते हैं कि फ्लोएम, हम लोग ये पढ़ते हैं कि फ्लोएम और जाइलम के द्वारा ही खनिजों का जल का संचरण होता है। तो जब प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पत्तियों में जब भोजन बनता है तो वह भोजन फ्लोएम के द्वारा पौधे के एक ही दिशा नहीं, पौधे के तो कई भाग है ना, तो पौधे के विभिन्न दिशाओं में यानी मल्टी डायरेक्शन, मल्टी डायरेक्शन जो फ्लोएम से जो भोजन बना है वह पत्तियों में, जड़ों में, नीचे सब तरफ सभी दिशा में, इसलिए इसको हम लोग द्विदिशात्मक भी बोल सकते हैं, द्विदिशात्मक। उसके बाद हम देखते हैं जाइलम को देखते हैं। जाइलम यानी पानी को संचरित करता है, जल का परिवहन करता है, तो ये जड़ों से ऊपर की तरफ यानी एक दिशात्मक होता है। जाइलम में जो पानी का परिवहन है वो एक दिशात्मक होता है। इसी चीज को हम लोग जो मेन एक परिकल्पना है जिसको हम कहते हैं दाब प्रवाह या सामूहिक प्रवाह परिकल्पना, यानी स्रोत से कुंड की ओर शर्करा के स्थानांतरण के लिए आवश्यक स्वीकृत क्रियाविधि को दाब प्रवाह परिकल्पना कहते हैं। यानी स्रोत से कुंड की ओर किस प्रकार गति करेगा, इसको एक परिकल्पना दिया गया है जिसे हम दाब प्रवाह या सामूहिक प्रवाह परिकल्पना कहते हैं।
फ्लोएम ऊतक सीव ट्यूब सेल या चालनी नलिका कोशिका से बना होता है, जो लंबी स्तंभ की रचना है, जिसके अंतिम भित्ति में एक छिद्र है जिसे चालनी पट्टिकाएं कहते हैं। कोशिका द्रव जो तंतु है, इन चालनी पार्ट के छिद्र में प्रवेश करती है और सतत तंतु बनाती है। जैसे ही द्रव स्थैतिक दबाव फ्लोएम के चालनी नलिका में बढ़ता है, दाब प्रवाह शुरू हो जाता है और द्रव क्या है, फ्लोएम में चलना शुरू कर देता है। इस बीच कुंड पर आने वाले जो शर्करा हैं, फ्लोएम से सक्रिय रूप से, यानी सक्रिय रूप से तेजी गति से शर्करा के रूप में बाहर किया जाता है और फ्लोएम में विलेय की क्षति से एक उच्च जल विभव यानी कि वाटर पोटेंशियल पैदा होता है और पानी अंत में जाइलम के पास आ जाता है। इसका मतलब ये मैं वही बताना चाह रही हूँ कि फ्लोएम के द्वारा ही अधिकतर जो स्रोत से कुंड की तरफ फ़ूड का या भोजन का परिवहन होता है। इसके लिए एक विधि हम देख सकते हैं, गर्डलिंग की विधि कहते हैं, जिसमें एक पौधे का तना है, पौधे के तने को बीच से बारीकी से सावधानी पूर्वक हटा दिया जाता है, तो ऊपर की तरफ से जो भोजन आता है फ्लोएम के द्वारा, तो हम कुछ दिनों बाद देखते हैं कि जो ये तने का जो निचला हिस्सा है वो क्योंकि फ्लोएम से फूड आ रहा था तो ये फूल जाता है, सूज जाता है कुछ सप्ताह में, यानी कि भोजन वहाँ इकट्ठा हो गया है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि फ्लोएम के द्वारा ही भोजन आता है, क्योंकि इसके बीच में गैप है, तो इससे ये सिद्ध होता है कि फ्लोएम के द्वारा ही भोजन जो है पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचता है। तो ये जो दाब प्रवाह या सामूहिक प्रवाह कर परिकल्पना, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो स्रोत है लीव्स पर, यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन बना है ना, तो और किस रूप में रहता है, ग्लूकोज के रूप में रहता है, यानी ग्लूकोज है उसको शर्करा में बदल दिया जाता है। फिर इसके बाद ये शर्करा सखी कोशिकाओं के बाद, के बाद सक्रिय परिवहन एक्टिव ट्रांसपोर्ट के द्वारा, यानी यहाँ पे ऊर्जा की खपत होगी क्योंकि सक्रिय परिवहन हो रहा है, तो फ्लोएम चलनी कोशिकाओं में संचरित हो जाता है। चलनी कोशिकाओं में यह संचरित हो जाता है। स्रोत पर यह लोडन की प्रक्रिया फ्लोएम में एक अति परासरणी, आप देखो चित्र में अति परासरणी अवस्था में पैदा करता है और जो निकटवर्ती उसके पास का जो जाइलम है जल परासरण के द्वारा फ्लोएम में चला जाता है। तब परासरणी दाब फ्लोएम पर बनता है। परासरणी दाब कहाँ बनता है? फ्लोएम पर बनता है और फ्लोएम एवं निम्न दाब के क्षेत्र में चला जाता है, उसके बगल में है ना निम्न दाब के क्षेत्र में चला जाता है। फिर कुंड पर परासरणी दबाव एक हमेशा निश्चित रूप से होना ही चाहिए, तभी जाइलम का फ्लोएम पर एक दबाव पड़ेगा। एक बार फिर से फ्लोएम रस से शर्करा को बाहर करने तथा कोशिका तक जहां शर्करा ऊर्जा स्टार्च या सेल्यूलोज में बदलती है, ले जाने के लिए सक्रिय परिवहन आवश्यक होता है। जैसे ही शर्करा हटती है, परासरणी दाब भी घट जाता है और जल जो है फ्लोएम से बाहर चला जाता है, जैसा आप चित्र में देख रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो पत्तियों में जो ग्लूकोज है उसको शर्करा में बदल दिया जाता है, फिर शर्करा की लोडिंग फ्लोएम में किया जाता है और यह जो फ्लोएम है अतिपरासरणी अवस्था में चला जाता है। उसके बाद इसमें क्या किया जाता है, एक टेंशन आ जाता है, यानी कि वाटर टेंशन, क्योंकि बगल से फ्लोएम भी पानी को अपना, बगल से जो जाइलम है उसमें भी पानी आएगा, उसके द्वारा क्या है, जाइलम और फ्लोएम से एकदम मास फ्लो के द्वारा जो है फूड का कुंड के तरफ यानी स्रोत से कुंड की तरफ ऊर्जा का संचरण या भोजन का संचरण हो जाता है। इस प्रकार यह दाब प्रवाह की परिकल्पना पूरी हो जाती है।